आपने लॉग इन किया है फिलमे बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका रश्मी देसाई है टीवी जगत का जाना पहचाना नाम वो किसी पहचान की महताज नहीं है यहां तक की रश्मी देसाई जब रिसेंटली मेडिया में आई सामने तो हर कोई उन्हें देखकर हो गया है क्योंकि रश्मी देसाई को इस लेटिस वीडियो में पहचान पाना हो रहा था मुश्किल यकीन नहीं हो रहा तो आप इस वीडियो को देखे और सुनिये कैसे पिपराजी कहना है कि माम आप तो बहुत जादा बदली बदली देख रही हो आप तो पहचान में ही नहीं आ र रश्मी के बड़े हुए वजन और उनके चहरे पर दिख रही बढ़ती उम्र को लेकर अब वो कर रहे हैं रश्मी को टार्गेट बता दे आपको सोशल मीडिया पर लोग भी रश्मी को कहते नजर आ रहे हैं कि आप तो हो गई हो मोटी आपका वजन तो काफी बढ़ गया ह है जी हां रश्मी एक वक्त पर काफी जादा फैंस की अटेंशन बटोरती थी फैंस को काफी जादा हसीन लगती थी लेकिन अब जो उनका बदला हुआ हाल है ना वो तो भाई फैंस के ना गले से नहीं उतर रहा और फैंस उन्हें जमकर टोल कर रहे हैं सोशल मीडिया पर यहां तक कि इस बार तो पिपराजी ने भी रश्मी की उड़ा दी है खिली उन्हें ये बोलते हुए कि भई माम आप तो पैचान में नहीं आ रही है आप तो बहुत बदली बदली लग रही हो देखिए एक बार फिर से इस वीडियो को जब रश्मी आती है क्यामरा के सामन पोस देने के लिए तो पिपराजी क्या करते हैं उनसे सवाल वैसे मैं आपको बताना चाहती हूँ बिग बॉस सीजन 13 से जब रश्मी देसाई ने टीवी पर वापसी की थी तो उनके फैंस को लगा था कि इस बार रश्मी एक बात फिर से टीवी चकत में च्छा जाएंगी पर गाईज ऐसा हो नहीं पाया और इसकी वज़े से रश्मी जो है काफी दिनों तक टीवी से गायब भी रही फिर बाद में उन्होंने इस बात का खुलासा किया कि उनकी तब्यत खराब हो गई थी वो काफी वक्त से बेमार चल रही थी जिसकी वज़े से उनकी बॉड़ी में देखकर फ्रांस ना हो गए थे शॉट बहराल गाईज आपकी क्या राय है आपका क्या कहना है आप लोग मुझे कॉमेंट करके भी बता सकते हैं इस वीडियो में इतना ही और इस वीडियो को एक बार फिर से देखिए और बताइए आपको रश्मी का ये लेटिस लोक कै कैसा लगा इस वीडियो में इतना ही